मॉर्निंग दोस्तों, सुबह के चार बज गए हैं तो आप हमारे साथ बने रहें। आज का ब्लॉग पूरा देखें और देखें हम कहाँ कहाँ जा रहे हैं। और मैं आपको पूरा ब्लॉग दिखाती रहूँगी। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होने वाला है आज का ब्लॉग। तो आप पूरा ब्लॉग देखना, बीच में बिल्कुल भी स्किप ना करना और देखना मैं कहाँ कहाँ जो है आपको आज ले जा रही हूँ घुमाने के लिए। तो ये हमारे लिए भी सरप्राइज़ है कि हमें कहाँ ले जा रहे हैं। तो आप लोग हमारे साथ बने रहें क्योंकि हस्बैंड ने ऐसा बताया नहीं है कि हम लोग कहाँ तक जाएँगे। मतलब जाएँगे तो हम जा रहे हैं, कुल्लू की साइड ही जा रहे हैं अभी। देखो देखो मेरी बेटी जो है पूरे गाने लगे हुए थे गाड़ी में तो कैसे डांस कर रही थी इसके डांस देख लो पहले आप। पूरी एक्टिंग कर रही थी, पूरे गाने के, भगवान के गाने लगे हुए थे। तो उनके साथ जो है पूरे एक्शन बना रही थी, बना बना के कर रही थी। बरसात के दिनों में जो थे ये रोड बहुत ज़्यादा ख़राब थे तो हम जो थे बहुत कम निकल रहे थे घर से। तो इसलिए जो थे अब जो है थोड़े रोड ठीक हो गए हैं और देखो दोनों साइड जो थे लासे ही लासे गए हुए थे। ये पंडोह डैम में पहुँच गए हैं हम लोग। और अब जो है ये जो हम सड़क जा रहे हैं, ये अलग सड़क निकाली हुई थी यहाँ से और ये हमारी जो है टनल आ गई है और में। जो देखो सामने जो है लाइट्स जली हुई है। ये बेबी थोड़ा कैमरा हिला रही है तो थोड़ा इग्नोर करना इसको। और देखो लाइट जली हुई है, आप देखते रहना पूरी जो है पूरी टनल आगे तक। ये जो टनल बनी होती है, इनसे हमारा जो है बहुत ज़्यादा रास्ता जो है कम पड़ जाता है। और इससे जो है हिमाचल में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो गया, बहुत ज़्यादा टूरिस्टों को भी फ़ायदा हो गया है, क्योंकि जितना पहले बहुत ज़्यादा लॉन्ग होता था, अब जो है शॉर्टकट हो गया है बहुत ज़्यादा। और आगे देखो जी कितना सुंदर जो है दिख रहा है सुबह सुबह की फ्रेश फ्रेश जो पहाड़ दिख रहे हैं और पेड़ वगैरह दिख रहे हैं, कितना सुंदर लग रहा है और धूप भी आ गई है अब तो। तो आप बने रहें पूरा ब्लॉग हमारे साथ, पूरा ब्लॉग दिखाऊँगी मैं, हम कहाँ कहाँ गए पूरा बताऊँगी मैं आपको। अब हम कुल्लू पहुँचने वाले हैं वैसे।
जो है हम कुल्लू में पहुँच गए हैं और हम बाहर बाहर से ही निकल जाएँगे। सीधे जो है अब अटल टनल में ही हम, मैं अब आपको दिखाऊँगी। ये जो है अटल टनल के लिए सीधा जो है सड़क जा रही है और वो देखो सामने जो है अटल टनल दिख रही है। तो ये है नौ पॉइंट दो किलोमीटर की और ये सबसे बड़ी सुरंग है। यहाँ से जो है पचास किलोमीटर का जो है सफ़र कम होता है। हम जब लाहौल स्पीति में जब एंटर करते हैं तो ये बहुत कम हो जाता है। ये सबके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी बना हुआ है ये वाली जो सुरंग है। इससे जो है है भी इतनी अच्छी है, अंदर से ठंडी और बड़ा मज़ा आ रहा था इसमें जब हम जा रहे थे तो पता ही नहीं लगा नौ किलोमीटर जो है कब जैसे कवर हो गए। वैसे मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, पर मैंने थोड़ा बहुत पता किया है कि नौ किलोमीटर है ये, फिर आगे पता नहीं इतनी है वैसे। और उसके बाद जो है लाहौल स्पीति का जो रास्ता है मतलब हमें बहुत कम हो जाता है और आगे को जो है, जो टूरिस्ट आते हैं, बाहर से जो लोग आते हैं मतलब उनको जो है बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है जब हम इस सुरंग से जाते हैं। तो ये हमारी सरकार ने बहुत अच्छा जो है, ये बहुत अच्छा काम किया हुआ है। तो आप बने रहें, पूरा ब्लॉग देखते रहें और आगे मैं बताती रहूँगी कि हम कहाँ पहुँचे।
और आ, मतलब कहाँ कहाँ हम आपको ले जाएँगे। तो आप पूरा ब्लॉग देखते रहें, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होने वाला है ब्लॉग। तो इसलिए मैं आपको हर एक थोड़ी थोड़ी जो भी चीज़ें मतलब ज़रूरी है वो आपको सारी बता रही हूँ, जो भी रास्ते में आ रहे हैं। और एक्स्ट्रा मतलब कोई भी नहीं ले रही हूँ, जो जो ज़रूरी है देखने का है, अच्छा है, वो दिखा रही हूँ। अभी मैं कुल्लू में नहीं आई हूँ, कुल्लू का मैं कल आपको ब्लॉग बताऊँगी और वो भी आप पूरा देखना। कुल्लू का मैं पूरा दशहरा दिखाऊँगी आपको। और अभी वैसे वो ख़त्म हो गया है, पर फिर भी अभी भी पूरी वैसी ही शॉप लगी होती है। और हम लोग जो है उससे वापस आएँगे, कुल्लू की तरफ़ को वापस आएँगे तो फिर हमें वो ब्लॉग कल बताऊँगी आपको। और आज का ब्लॉग जो है हमारा सीधा डायरेक्ट जो था मनाली मनाली भी पाली साइड पड़ गई और हम लोग जो है साइड से होके ही निकल गए आगे को, सीधा ही आगे को। और इस अटल टनल से होके सीधा लाहौल स्पीति से होके लाहौल स्पीति में एंटर हो जाएँगे। तो आप मेरे ब्लॉग में बने रहें आगे भी।
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까?
ये मेरा बेटा मेरे को बड़ा गुस्सा दिला रहा था तो मैं बड़े भाव खा रही थी तो फिर हंस रहा था, मैं इधर उधर देख रही थी तो बड़ा हंस रहा था कि मम्मा बड़ा भाव खा रहे हैं। तो मतलब गुस्सा दिला रहा था, एक तो सफ़र में बैठे होते हैं, थक जाते हैं, बेबी होती है साथ में तो ये साथ में मेरा जो भी है सुनता नहीं है मेरी तो फिर बड़ा गुस्सा आता है। और ये जो थे गॉगल बेचने वाला आए थे तो मैंने और मेरे बेटे ने ख़रीदे थे। और साथ में देखो ये पहुँच गए हम लाहौल स्पीति टनल के बिल्कुल सामने वाली जो है ये देखो सामने बर्फ़ भी पड़ी हुई है पहाड़ियों पे। और ये जो है अब आपको पूरे पहाड़ ही दिखेंगे आगे को। इतना अच्छा रास्ता था, बड़ा मज़ा आया, इतना मज़ा आया इस सफ़र में, कभी नहीं भूलूँगी मैं इसको पूरी लाइफ, क्योंकि मैं पहली बार इस साइड को गई, मैं अटल टनल तक ही आई थी आज तक, उसके आगे मैं गई ही नहीं कहीं आगे मतलब गई ही नहीं थी। ये देखो सामने कितने ज़्यादा जो थे बर्फ़ पड़ी हुई थी और ये हम पहुँच गए जो है त्रिलोकीनाथ मंदिर में पहुँच गए और ये एक जोता कुत्ता हमारे पीछे पीछे आ रहा था तो मैं डर रही थी। ये देखो जी, मेन गेट है यहाँ पे और यहाँ जूते उतारते हैं बाहर और देखो कितना सुंदर जो है मंदिर है, पूरा हम अंदर से दिखाएँगे आपको। ए जी, पहली बार हम लोग इस मंदिर में आए, बड़े मन से इच्छा थी। भगवान ने आज हमारी वो इच्छा पूरी कर दी, मैं तो यही बोल रही हूँ क्योंकि अचानक ही इनका प्रोग्राम बना और हम लोग जो थे यहाँ आए। ये सामने जो है इतना बड़ा शिवलिंग है और यहाँ पे एक बात और है कि यहाँ पे जो बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म के इकट्ठे पूजा करते हैं, पहली बार जो है यहाँ पे देखने को ये मिलता है। और यहाँ जो मेन जो भगवान की मूर्ति है यहाँ पे अंदर, ये देखो बहुत बौद्ध धर्म का बना हुआ है तो इसकी भी साथ में होती है यहाँ पे जो इसको घुमाया जाता है। इसका मुझे इतना पता नहीं है कि इसके लिए क्या मतलब विश मांगते हैं कुछ है तो वो ही हमने यहाँ पे धागा बांधा और इसको घुमाया। और ये मेरी बेबी देखो कैसे घुमा रही थी इसको, क्यों इसको भी पता था, देखो धागा बाँध रही थी, इच्छा मांग रही थी और हम इसका चुपचाप से जो थे वीडियो बना रहे थे। ये कितने प्यार से बाँध रही थी, जैसे हमने बांधा ये भी बांधने की कोशिश कर रही थी कि मैंने बांधा। और फिर हमने इसको घुमाया और यहाँ पे शिवलिंग था, हमने इसको पानी भी दिया यहाँ पे। और यहाँ साइड में जो थे हवन का कुंड भी बना हुआ है और ये साथ में सराय भी है, जो दूर दूर से जो लोग आते हैं वो यहाँ पे रहते हैं। और यहाँ फिर हम बाहर निकल गए तो यहाँ फिर हम लोग जो थे आते वक्त सोलंग नाला में रुके और यहाँ पे जंपिंग की मैंने और मेरे हस्बैंड ने और मेरे बच्चे ने तो नहीं की, वो तो डर रहे थे दोनों, और मैंने की और इतना मज़ा आया इसको जंपिंग करने का, पूरा मज़ा मैंने लिया। आप देखो मेरे को कितना ऊँचा उड़ा रहे थे ये, और मैं इतने ज़ोर से चीखी हुई थी, पूरा ज़ोर लगा रही थी चीखने के लिए, तो लोग सभी हंस रहे थे क्योंकि ये जो था मतलब मैंने पहली बार किया ये, मैंने कभी देखा दूर से देखा भी नहीं था, मैं इधर को कभी आती भी नहीं थी। तो इन्होंने देखो पहले मेरे को यहाँ से छोड़ दिया नीचे से, और जैसे ही मोटर ऑन की और नीचे से छोड़ दिया, फिर एकदम से मुझे इतना हवा में उड़ाया ऊपर को कि मुझे लगा कि अब तो मैं मर गई। पर फिर मेरे को धीरे धीरे बड़ा मज़ा आने लगा, पर सिर्फ बाजुओं में थोड़ा स्ट्रेस बन रहा था, स्ट्रेन पड़ रहा था मतलब, और जिससे खिंचाव से दर्द हो रही थी, और और तो मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही थी और मैं बड़ा मज़ा ले रही थी। उन में दर्द हो रही थी बाजुओं में, और फिर घर आके भी मेरे को इसकी बड़ी प्रॉब्लम हुई, जैसे बाजुओं में बड़ी दर्द हुई मेरे को, और इतना मज़ा आया मेरे को इसको वो करने का कि मेरा मन कर रहा था कि मैं उतरूँ ही ना, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि मैं पहाड़ों को छू रही थी। देखो कितना ऊपर ऊपर उछाल रहे थे ये। तो आप कभी आएँ तो ये ज़रूर करें क्योंकि ये बड़ा मज़ा आता है, ये नई नई चीज़ें होती हैं हम लोगों को यहाँ पे पता नहीं आ, वैसे मैंने और जगह देखी नहीं है ये, तो ये भी है यहाँ पे। और यहाँ एक झूला भी था, उस टाइम लाइट नहीं थी, नहीं तो हमने उसमें भी बैठना था, वो ऊपर और नीचे ले जाते हैं तो बड़ा मज़ा आता है उसमें। तो लाइट की प्रॉब्लम की वजह से हम लोग जो थे उसमें नहीं बैठे। और हाँ, और भी थे यहाँ पे एक और था, बोलते हस्बैंड वाइफ को जैसे इकट्ठे ले जाते हैं जंगलों में मतलब ऐसे ही सेम जैसे जो है अभी ये मेरे को झुला रहे हैं ऊपर नीचे तो वैसा ही था वो भी, पर वो भी उस टाइम जो था अंधेरा भी होने लग गया था, फिर हम लोगों ने वहाँ पे भी हम लोग नहीं गए। और उसके बाद जो थे हम लोग ये उसके मेरा बेटा जब मैं चीख रही थी तो मेरा बेटा नीचे से बोल रहा था, मैं तो मम्मा को देख के डर रहा हूँ, इतनी आवाज़ें कर रहे हैं। मैं बोल रही थी इसको कि आजा थोड़ा सा झूल ले, ऐसे जंपिंग कर ले, बड़ा मज़ा आएगा तेरे को। लेकिन वो बोल रहा था, नहीं, मुझे डर लगता है, आपको देख के ही मैं डर गया। और बस फिर मेरी ये जंपिंग हो गई। उसके बाद मेरे हस्बैंड, बेटा और बेटी जो थे ऊँट में बैठ गए। वैसे मैं बैठ रही थी, हस्बैंड मना कर रहे थे, लेकिन मैं डर गई, इससे बैठ गई। फिर मैं इतनी डरी, जब ये हिला तो मैं इतनी डर गई। <laughs> तो फिर मैंने मना कर दिया और फिर ये गए कि मैं बैठता हूँ और बेटी को बिठाया और साथ में बेटा और इन्होंने इतना मज़ा लिया, बोलते बड़ा मज़ा आया, ऐसा तो कोई डर नहीं लग रहा था, बोलते तू क्यों डर गई? तो फिर मेरे को डर लग रहा था, फिर मैं नहीं गई इस पर और ये भी बहुत अच्छा था। यहाँ अच्छे था मतलब सब कुछ ही अच्छा लगा मुझे यहाँ पे। और पर ठंड बहुत थी उस टाइम, ठंड बढ़ रही थी, शाम हो रही थी तो ठंड बहुत बढ़ रही थी। फिर हमने यही किया, दो ही चीज़ें और फिर हम जो है वापस होटल की तरफ़ जो है फिर आना, आने लग गए। तो ये नीचे से आ रहे थे, देखो अभी दिखाऊँ मैं आपको। नीचे से मैं पहले वहाँ गई, ये चले गए सामने और इनका पूरा राउंड लगाया है, इसका जो था एक राउंड था यहाँ पे। और वो देखो नीचे से बड़ा <laughs> घूम घाम के आ गए और मैं वहाँ पे ही खड़ी रही और अच्छा लगा वैसे ये भी। उसके बाद जो थे हम मनाली की तरफ़ चल पड़े। देखो शाम होने हो गई थी, यहाँ से भी शायद दस किलोमीटर है मनाली। तो वहाँ पे हमने होटल रूम बुक किया हुआ है क्योंकि बहुत लंबा सफ़र हो गया था, थक गए थे। तो इन्होंने जो तो बोला था कि एक दिन जो थे हम लोग मनाली में ही रुकेंगे। तो हमने यहाँ पे एक होटल बुक करवाया हुआ था, एक रूम बुक करवाया हुआ था। तो
तो हम जो है रूम में पहुँच गए हैं। अब जो है बहुत ज़्यादा थक गए हैं और ये हमारा जो है होटल में रूम है। और मैं आपको दिखा रही हूँ, ये हमारा जो है, चलो मैं बताती हूँ आपको। ये हमारा बेड है, बेटी हस्बैंड सोए हुए हैं और यहाँ पे टीवी लगा हुआ है। ये देखो, ऐसा सुंदर सा रूम है, छोटा सा, बहुत प्यारा सा। और ये वॉशरूम है, देखो कितना सुंदर सा वॉशरूम भी बहुत सुंदर है।
अच्छा है और बालकनी भी है, बहुत अच्छी सी बालकनी भी है साथ में कमरे की दी हुई। यहाँ खाना खाने के लिए दो चेयर लगी हुई हैं। और ये देखो जी मनाली का दृश्य। रात का देखो बहुत अंधेरा हो गया है और कितना सुंदर दिख रहा है अभी। रात को सिर्फ़ लाइट्स लाइट्स दिख रही है और ठंड बहुत ज़्यादा है। और ये है और अब जो है बहुत ज़्यादा थक गए हैं।
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까 따뜻한 모닝커피의 향기가 온.